हमारी संस्क्ति हमारी पहचान यग्य योग आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का डिव्य संगम यग्य महिमा भारती संस्क्ति में यज्य योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल ने विद्याएं हैं जिसका मूल है वेड इतिहाज की ओर द्रिश्टी डालें तो भगवान राम भगवान कृष्ण से लेकर राजा महराजाओं ग्रामवासियों वह अरण्यवासी रिशियों की कुटियों तक नित्य वन्यमेतिक यद्यों का प्रचलन देखने को मिलता है एक सबसे ज़्यादा बीमारी हैं वह है वातज बीमारी वातज बीमारी के काण अनेक प्रकार के शरीन में दर्द हो दें घुटनों में दर्द कमर में दर्द साइटिका गठिया और कई सारी सर्वाइकल कमर में दर्द साइटिका रिच्पों का गहर जाता है और विश्युषब्ड़ से कोश्थबद्धता हो जाती है पेट उनका कथौर हो जाता है जो खाते हैं उसके बाद जो पचनादे क्रियाए उसमें भी डकार आते रहेगी डेवसमारे रहेगी जील्श बनी रहेगी यस इस तो इसको यज्यों में जो घ्रित का प्रियोग करते हैं उस घ्रित को हमें 25% तक तो का तल के तिल का प्रियोक उसमें जोतिस्मती, अगर, तेजपता, अपामार्ग, गुगुल, तालिस पत्र, निरगुंडी विशेशुरुप से और रासना का विशेशुरुप से प्रियोग करना है, अस्वगंधा, अरंड, अरंड की बीज का भी प्रियोग कर सकते हैं, उसके पोधे, पत्ते, अधिका उसके जड़ का भी हम प्रियोग ले सकते हैं, उसके जो तेल का भी हम आहुती के रुप में भी और सामगरी में जो मिलाते हैं उसके लिए भी उस तेल का हम विशेशुरुप से प्रियोग करें, अरंड जो हती हैं, उसका तनासले पूरे पंचांग का भी हम प्रियोग ले स सकते हैं अरंड के बाद हैं देवदारू कचूर गुडवज और अतीस अतीस मिठा अमलतास अमलतास की फली काम परियों करते हैं और शतावर पिपली कुटज हरड चव्य गिलोई अधी जो ये वात सामक जो विशिश आउशदिया है ऐसा जरूरी नहीं कि सारी मिल जाए उसम अब जगा पे सरलतासे उपलब्द होती है उसको ही ले लिए जो भी उपलब्द होजाए वो जड़ी बुटियों को लेकर उसका सम्मिस्रण करके और हम करते हैं और यह तैयार हवन सामगरी अभी पतंजली की सब जगा पर आ आ गई है तो इस सामगरी को भी आप मगा सकते ह में वेशे तो तीनों प्रकार के रोगों को सांथ करने वाला होता है गूगूल तो गूगूल का प्रियोग करें और वातज रोगी विश्यशूरुप दून्दे विश्यशूरुप से डाले कपाल भातियादी प्राणाएं विशे शुरूप से करे रोगानुसार योगा भ्यास करे तो इस प्रकार से यह जो वात से संबंदि जितने भी रोग हैं उन रोगों के लिए आपको कुछ विशे शुरूप से बता दिया और एक बिमारी आज सबसे ज़्यादा अनफर्टिलिट्री की बढ़र ही है आज हमारा खाना पीना जहरीला हो गया है बहुत सारा जहरीला होने करण हमारे शेरी के अंदर असंतुलन हो गया है और हमारा जो देखने वाला दृष्य है टीवी चैनलों से लेकर करके सोसिल मिडिया चे लेकर सारी चीजे उसमें वासना विकारों से इतना भरा रहता है जिसके कारण से आज का जो यूवा वर्ग है वो वासना और व्यसन में सबसे ज़्यादा अग्रसित हो रहा है और उसके कारण वो अपनी सक्तियों को तुछ व्यर्थ कामा में खर्च कर देत और उसके कारण उनके शरीழ में बहुत बड़ी मातरा में इस प्रकार की नियूंता आने के कारण संतती की उत्पती ना होना और भी कहीं सारी प्रकार की बीमारियां जो हम नृर्मल खाना पीना ले रहे वही इतना जहरीला है जिसके कारण से यह अन्फर्तिलिटी आदी की बहुत बड़ी मातर में प्रब्लम लेते हैं और बहुत बड़ी समस्याए रहे हैं तो उसके लिए हम गर्भधा हवन सामगरी विशेश रुपति गर्भध को पुष्ट करने वाले यह पहले भी प्रियोग कर सकते हैं और गर्भधी होने के बाद भी हम प्रियोग कर सकते हैं बच्चे के पोषण के लिए, आधी के लिए, तो उसमें विशेश रूप से पुत्र जीवक, नाग केसर, काई फल, सर्पुंखा, जटा मासी, वच, अनंतमूल, मिसरी, अपामार्ग, सिवलिंगी बीज, एक कुछ विशेश जड़ी बुटिया और इसके साथ थोड़े मातरा में 25 परतिसत कुछ, दस मूलकवात मिला दे, और इससे हम हवन करें, अगनी होतर करें, यज्य करें, और इसी की दुनी करें, और इस दुनी में विशेश रूप से गुगुल की दुनी, विशेश रूप से हम करें, मिसरी की दुनी करें, मिसरी गुगुल आदी, और उसमें हम कपाल भाती अनुलों भीलों आधी प्रानायमों का अनुष्ठान की भराती अभ्यास करें और हमने देखा एक चीज करने पर एक बहन करीब चालिस साल से अधिक उम्र हो गई थी और उनका मासिक स्राव नहीं था उनको संतान नहीं हो रही और अलग अलग प्रकार के कोई सारे प्रियोग वो कर चुकी थी उसके बावजूद भी कुछ नहीं हो रहा था और उसके बाद वो इसी लालत से सब निरास होकर कि बस अब जीवन से वो हो गई थी और उस समय उनको यज्जे का एक सहारा मिला और उन्होंने प्रती दिन यज्जे करना शिरू किया और आप आश्चरिय करेंगे एक साल कुछ बीता उसके बाद उनका चालिस साल के बाद मासिक उनका शिरू हो गया तीन एक महीने बीते उसके बाद वो गर्भववती हो गया और नाव में ने होने पर उन्होंने स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया और एक नहीं परमपिता परमात्मा ने उनको एक साथ जुड़वा दो और एक भाई और एक बहन को जन्म दिया और वो परीवार इतना खुस इतना त्रिप्त हुआ कि बाद में में हम सब के सामने रख रहे थे वीचे शुरूप एक बहन का और इसे हमने कई सारे भाई बहनों को देखा हैं कि यज्जचिकित्सा को हवन को अगनी होतर को करने पर जो हमारे शेरिक के अंदर कोई फोल ने कोई समस्या तो वह भी दूर होती है जो भी समस्या हैं वो सारी की सारी समस्या है हमारी दूर होती है और हमारे सास्तों में पूर्व कर्मा स्योका भी उसमें जीकर हैं आईरवेदादी ग्रंथों में कि हमने पूर्व जन्मे में कुछ ऐसे कर्मा से किये कुछ ऐसे कर्मा किये जिसके कारण भी हमें इस जन्मा में संतान की प्राप्ति हो ना हो, उसके लिए वो दिक्कत होती है तो यदि पूरवख करिट जन्मों के जो कर्मा सही के कारम भी यदि इस प्रकार की कोई सम्थी आते हैं तब भी आप येज्य करेंगे, हवन करेंगे, अगनी होतर करेंगे तो पूर्वा जन्म के द्वारा किये गई है, जो कर्म का प्रतिफल आज आज आपको दुख रूप में मिल रहा है, संतान के अभाव के रूप में मिल रहा है, वो भी आपका सांथ हो जाएगा, उसको भी संतान की प्राप्ति होती है तो इस प्रकार से गर्बता हवन सामगरे काम विशेश रूप से प्रियोग करके हर एक प्रकार की जो समस्याएं हैं, उनको हम दूर कर सकते हैं, इसी प्रकार एक विशेश और बीमारी हैं, वह आज सबसे ज़्यादा बढ़ रही है और हार्ट एटेक के कारण आज बहुत तो जिसे अकल आपके सामने प्रत्यक्ष उदान रखा था, तो अब हाट से समद्ध कोई बीमारी हैं, कोई धमनियों में ब्लोकेज हैं, हाई बलड प्रेशर हैं, लो बलड प्रेशर हैं या और कोई कोई समद्ध क्या हैं, तो उसमें क्या करें, तो उसके लिए कुछ जड उसका विशेश रूप से प्रियोग करते हैं, प्रियाप मातरा में, और उसके साथ पुसकरमूल, जटामासी, वच, रासना, दालचीनी और हल्दी, कि कुछ विशेश जड़ी बूटिया हैं, उनको कुछ मातरा में मिलाते हैं, लेकिन विशेश रूप्रधान ते हैं, पच विशेश रूप से कराते हैं, तो उससे वो रोग भी हार्ट की पेसेट भी, और कल तो जो आपने केस होना था, वो तो बिल्कुल नीस सहाई अवस्था में, कोई उसके लिए, वो कुछ कर ही नहीं सकते, 24 गंटे ऑक्सिजन के ओपर, बेड़ के ओपर, कई महीने से थी, वो रोगी भी, डोक्रल लोग ने जवाब दे दिया, वो लोग भी, जो 15-20 दिन बता दिया, वो लोग भी आज तक अभी जीविद हैं, और 9 जीवन परात की हैं, तो यह हवन सामगरी काम विशेश रूशे परियोग करें, और जिनको हाई बलड प्रेशर रहता है, तो वो इसक में भी थोड़ा सा मिला दे और मस्तिस सम्मधि जो अलग-अलग प्रकार के रोग हैं, उसको ठीक करने के लिए जियोतिस्मति, संख पुस्वी, ब्राम्मी, अस्वगंधा, गिलोई, अपामार्ग, वाईवीडंग, घुडवज, उस्ते खदूस, पुसकर मूल, एक उस वि प्रकार से यह हाई ब्लड प्रेशर के लिए, लो ब्लड प्रेशर वालों के लिए भी यही जियोतिस्वी और एक बिमारी और विशेश रुप से फेली हुए हैं, वह है डायाबिटिस, हर घर में लगबग कोई न कोई एक पेसन मिल जाएगा, और बहुत बड़ी मात्रा मे और आज तो type 1 diabetes भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ गए है, जन्म से पैदा होते ही diabetes, छोटे छोटे बच्चों को diabetes, अस्चरी होता है, इंसुलिन लेते हैं बच्चे, तो क्या करें, तो उसके लिए मधुमुक्ता हवन सामगरी, उसमें विशेश रूप से गुडमार, गु फिर दूसरा है नीम, कालमेग, मेथी, दालचीनी, अश्वगंधा, नील, हरण छोटी, गिलोई, बहडा, हल्दी, चिरायता, जामुन की गुठली, काली जीरी, कचूर, रासना, कुटज, एक कुछ ऐसी विशेश जड़ी बुटिया हैं, जो विशेश करके diabetes को ठीक करती है इन जड़ी बुटियों का, इसमें से जो जो उपलद होगी, उनका सम्मिसरन करके, कूर्पीश करके, हवन सामगरी बना ली, और वेसे अपनी मदुमुक्ता के नाम से भी हवन सामगरी आपके सब जगा पे उपलद है, तो फोन नंबर के उपर कोल करके, आप मगा सकते हैं, तो ये हवन सामगरी से हवन करें, उसे के धुनी करें, उस धुनी में बेठकर के अनुलोंबिलों कपालभाति आदी प्रानायम विश्य शुरुप से करें, और मंदुकासन करें, मंदुकासन, ससकासन आदी, विश्य शुरुप से उनको डाइबिटीज में वकरासन आदी कर करने पर लाब होता हैं अर्दमच्यंद्रासन विश्र शुरुप से कपालभाति करें और मध्यमुक्ता जो हवन सामगरी उससे धूनी भी करें और हवन भी करें और एक बिमारी और विश्र शुरुप से आज वायू प्रदुसर्ण और यह सारी चीज़े होने कारण बढ़ र हैं वो कहीं सारे प्रकार के स्वाससंबंदित रोग तो उन रोगों को ठीक करने के लिए हमने स्वासामरीत हवन सामगरी का निर्वान किया उस्वासामरीत हवन सामगरी में आप लिख सकते हैं मुलेठी, जटामासी, नागरमोथा, गुंजा, काले मिर्च, पिपली, इस जड़ी बुटिया है, इन जड़ी बुटियों का समिस्टन करके हमें हवन करना है, और गुगुल और ये जड़ी बुटियों से भी हम पहले शरुवात में इसको ज़्यादा प्रोब्लम है, तो इसकी धुनी करने पर उनको दिकत होगी, तो वो राल आता है, एक राल, साल के पेड़ के गौंद को राल बोलते हैं, तो वो भी मिल जाता है, और ये गुगुल जो मिल जाता है, उसको थोड़े पहले तो हवन करें, हवन के बाद इसकी हलकी धुनी करें, और उस धुनी में बेट करके भस्तरिका, अनुलों, भीलों, आदी प्रानायम करने का अभ्या के पंप छूड़ जाते हैं, कौई सारे लोगों, जिस आज ही में एक उदारन बताए, बेन नेना जी का, ऐसी प्रकार से कौई सारे लोगों को, और आदनिय भाई श्रवन भाई जी आज हमारे साथ इस यज्य में विश्य श्रुप से जुड़े हूँ और जिन्होंने पू पूरेस भाई जी बहन, निर्मला बहन, बहुत विश्य रूप से, इसमें यज्य करो, इस स्वासामरित हवन सामगे और उसके बाद गुगुल की है, राल की है दूनी, और इसकी विश्य जो दिरोविया है, इनी की दूनी करने पर वो ठीक हो जाता है, तो इस प्रकार से य कई प्रकार के TB के बेक्टरिया होता है, उसमें जो है भी बेक्टरिया होता है, वो भी नश्ट हो जाते हैं, तो उसके लिए हैं यक्ष्माहरवन सामगरी, वो भी आप लिख सकते हैं, उसमें मुलेठी, जटामासी, नागरमोथा, गुंजा, काली मीर्च, पिपली, इलाइ हैं, वो भी ठी हो जाएं, TB के जो रोग हैं, उसमें भी विश्यश रूप से लाब होता है, तो यक्ष्माहरवन सामगरी भी विश्यश करके लाब करता है, और उसमें जो राल है, वो बहुत विश्यश रूप से लाब करता है, राल की धुनी, गुगुल की धुनी, तो उस कि जीसा लगता है कि जैसे आव लग रुखिए और, आँखे हो जाती है, बाल अलसमय में ही सफेद हो प्रकार की समस्या हो तो पित जिनको बढ़ जाते क्या करें पित के लिए स्वेच चंदर स्वेच चंदर का हम विश्य शुरुष इसी से आहुति दे इसी से हवन करें और हो सके तो इसमें गुलाब की पुंखडिया गुलाब की पतिया दोनों को मिला दे 50 परतिसाथ 25 परतिसाथ इसमें स्वेच चंदर और गूगल और खस यह जो सितल आउशे दिया हो जाए उनसे हवन करना है और गुलाब की पतियों की धुनी के रिए या चंदन की धुनी कीजिए और उसमें बेट करके और राल थोड़ा साल ले सकते हैं और उसमें बेट करके अनुलोम भी लोम कीजिए, खाली स्वेट चंदन, खाली गुलाब की पती, ये सब जगा पे उपलग दोजे, उसी को आप डाले और उसी में अनुलोम भी लोम कीजिए, धुनी लीजिए, हमने देखा जिनको बहुत ज़दा सीर भारीपन हो रहा है, उल को डाल करते हैं, उसकी धुनी लीजिए, तूरण सांते में लीजिए, तो ये पित्तज रोग जिनको होते हैं, उनके लिए भी विशेश रूपचे, ये स्वेट चंदन हैं, गुगल हैं, खस हैं, या बिल्वब का गुद्दा होता हैं, बिल्वब फल का गुद्दा, या पत्या हैं, सिसम की पत्या हैं, जो ठंडे पदार्थ होते हैं, वो सारे ठंडे पदार्थ होते हैं, इसमें परियोग लेकर जो परियोग कर सकते हैं, और जिनको महताव बेहनों को भी जिसे मुतर संस्तान से समद्दी कुछ बीमारिया होती हैं, और बिल्डिंग आदी की सम हो जाता है उसकी समस्या पूरी तरह से नाबुद हो जाती है इस प्रकार से अलग-अलग रोगों में अलग-अलग जड़ी बुकियों का प्रियोग करके हम कई सारे प्रकार के रोगों से सांती पास आते हैं और यह एक विशेश हवन सामगरी हमने निर्मान किया है इसमें उड़ते हुए उस विशेली वायू के कान गीर पड़ते हैं लोगों को गले में जलन सी होने लगती है नासिका में जलन सी होने लगती है दम सा फूलने लगता है दम सा घूटने लगता है और इस परकार के जो मतलब आज जो वायू प्रोड़ जाता है तब जो जो समस्या ह तो इस इस प्रकार की समस्याय गिनाई हैं और ऐसी ऐसी जिनको समस्याय होती हैं उन समस्याओं के दोरान उस समस्याओं के समय विशेश रूप से विशगन धूप से हवन और विशगन धूप से धुनी धुआ करने पर वो रोग हमारे वायू के अंदर जो विशाक्ता है वाय निर्गुंडी, इलाइची, तमाल पत्र, तगर, पुसकरमुल या पुसकरमुल की जगा पे कुष्ठ और फुल प्रियंगु जिसको निर्गुंडी आदी का भी हम प्रियोग इसमें विशेशुरुप से लेते हैं निर्गुंडी तो ये कुछ द्रव्य है इन द्रव्यों को मिला करके गाई का घ्रीत मिला देते हैं इसमें और इससे ही हवन और अंगारों के बार डाल करके उसकी धूनी करना और उससे वायु मनद सुद्ध हो जाता ये विशेश न धूब के रूप में सुष्रुप सहीता में विशेश रुप से इसका वरना तो ये भी हमने पूरा डिटेल से सास्तर प्रमानों के साथ और बहुत ही अच्छे रूप में ये सारी चीज़े इसमें दे रखी हैं तो उनको भी आप देख सकते और ये तो मैंने कुछ चीज़े आपको वेसी ही बताई इसमें धूम्र के भी बहुत सारे ऐसे प्रियोग बताएं गएं कि अलग-अलग रोगों में कौन से रोग में किस प्रकार से धूम्र चिकित्सा का जो हमारे सास्त्रों में वर्नन बताया गया है उसके अनुसार हम इन धूम्र चिकित्साओं को लेकर के भी अलग-अलग द्रव्यों की धूनी करके वो भी हम आगे देखेंगे समय के अनुसार सुना है कि तूलसी पवित्र होती है उसकी पूजा की जाती है उसको तो हम जलाते नहीं है दूसरा पिपल की पूजा की जाती है उसको भी जलाना नहीं चाहिए ऐसा हमने सुना हुआ है हाँ निश्चित रूप से हमने सुना है लेकिन यज्य हवन हम पूराने जितने भी हमार उसमें परियोग करने के लिए बार बार लिखाए लेगी नहीं अभी तक कहीं पे ए नहीं पड़ा कोई शास्त्र में कि पिपल और तूलसी का परियोग हवन में नहीं करना चाहिए तो आप निष्चिंत हो करके तोल्सी का और पीपल का या पीपल की लकड़ी का आप अवेश्यमेव परियोग इसमें ले सकते हैं और इससे अनेएक प्रकार कि रोग असाद्ये विमारियों से छुटकारा पाता है हाँ, नहीं पिपल में होता क्या है, मना क्यों करते हैं क्योंकि पिपल पेड में कोई फल भी शेश इस प्रकार का होता नहीं कोई इस प्रकार की उसमें आमदनी होती नहीं लोग उसके पेड़ों को लगाते नहीं है, सामानी रूप से जो प्राक्रती क्रीम से लगे हुए होते हैं, वही होते हैं उसको आप वैसे लगाऊंगे उसके पेज आदी को वह होते नहीं है जब तक उनके पीजों को कोई पंच Peng खाते हैं और कहीं बीट करें और वो बीट जब तक गिली ना हो और वहाँ पे बारिश ना हो तब तक वो नहीं उगता है उसी पद्धती से वो उगता है तो उसमें एक बहुत लंबी प्रोसेस और वो होती है हमारी और से हम बीज डाल दे और उग जाएं बरगद हैं, पीपल हैं यह कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जो बीज लगाने पर नहीं उगते हैं जब वो बीज को पंची खाते हैं, बीट करते हैं उसके बाद वो उगते हैं और उसके बाद वो पोधे होते हैं और सामन एरुप से कोई आमदनी आदी होती हैं तो लोग उसको लगाते हैं तो हम पीपल आदी के पेड़ पोधी भी अवश्य लगाए, पीपल है, बर्गद हैं, तूलसी हैं, और फिर उसके बाद हम उसका प्रयोग है, अन्य था हम उसका प्रयोग तो ले रहे, कार तो रहे, लेकिन लगा नहीं रहे, तो वो तो ना बुझ हो जाएगे, तो इसलिए ह विराम देते हैं, सभी लोग सीधे बेठते हुए, परम पिता परमात्मा से प्राथना करते हुए, और विशेश रुप से हमारे आधनिय भाए श्रवन भाए, आधनिय भाइ, हमारी माता निर्मला माता जी, आधनिय भाइ शुरेश यादव जी और हमारे पूरे मुंबई की प्रणाम करते हुए, आज की सत्रों को विराम देते हैं, सभी लोग सीधे बेटते हुए, शांती पाठ करते हैं, लंबा गहरा श्वांस भरते हुए. अंध्यो शांति अंतरिक्षम शांति प्रिथिवे शांति रापह शांति रोषधया शांति वनस्पतया शांतिर विष्वे देवा शांतिर ब्राह्म शांति सर्वगं शान्ति शान्ति रेव शान्ति सामा शान्ति रेधी ओम शान्ति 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 ही ओ यज्य अस्थमा से लेकर कैंसर जैसे जानलेवा रोगों से बचाने के साथ ही तनाव, अनिंद्रा वो आवसाद आदी मानसिक रोगों को दूर कर शांती वा सौमनस्य प्रदान करता है यज्य से विशायली गैसों में भारी मात्रा में कमी आती है वो जानलेवा बैक्टेरिया, वायरस, फंगस, आदी नश्ट होते हैं एवं रेडियेशन को भी कम करता है यज्य भूमी की उर्वरा शक्ति एवं फस्तों में एक्टिव कमपाउन को बढ़ाता है तथा रोगों की रोग धाम भी करता है यज्य क्रिशी से उत्पन, अन, फल, आदी उत्तम, पोशक तत्वों से युक्त एवं स्वादिष्ट होते हैं यज्य उत्तम वर्षा करने बाला तथा जलाशेयों का शोधन करने बाला होता है यज्य जड एवं चेतन दोनों में सात्विक्ता का संचार करता है यज्य जहां भावतिक आश्वर्य एवं पुर्णियों को प्रदान करता है वहीं आध्यात्मिक जीवन में मानवी चेतना का उत्कष करके अतिमानस चेतना की ओर अग्रसर करता है यज्य भारतिय संस्कृति की मुकुट मनी है, प्रतीक है, मूल है मानव जीवन के हर पहलू के साथ यज्य जुडा हुआ है चाहे वह संस्कार, चाहे पुजा पाड या फिर परवसे लेकर हर सूब असूब अवसरों में भी यज्य करने के सार्व घौमिक, वैज्यानिक एवं पंथ निर्बेक्ष पावनी परंपरा रही आईए, हम संकल्प ले, संसार के स्रेष्ट तम कर्म यज्य को अबनाएं बिंड और म्हांड में संतुलन कायम करने वाले यज्य को अपने जीवन का अभिन अंग बनाएं एवं प्रकृति मा की प्रति अपने रिणों को अदा करें विश्व स्वास्ति का एक नारा यज्य से होगा जग उजियारा